कभी सोचा है कि एक पाइथान पॉर्क्यूपाइन को अगर अपना भोजन बनाए तो उसका क्या होगा? या फिर एनिमल किंडम के ताकत वर शिकारी अगर इस छोटे से जनवर पर अपना जोर आजमाते हैं तो उनका क्या हाल होता होगा? अगर आपने नहीं सोचा तो आज की शौकिंग क्लिप्स देखने के बाद आप जरूर सोचने लगेंगें ये बात किसी से चिपी नहीं है कि इनसानों की दुनिया से परे जंगल की दुनिया काफी अलग है जहां खुद के रुद्पे और खौफ को बरकरार रखने के लिए हम सद्यार दिया हुआ है और जब बात पॉर्क्यूपैन जैसे चनवर की आती है तो मैं आपको बता दूं कि ये जीव एक छुपा रुस्तर में जिसकी खासियत हमला करने वाले चनवर को ही पता चलती है इनी बातों को ध्यान में रखते हुए आज हम आपको इस खतरनाक शिक अपना डिनर बनाते हुए शायद ही कभी देखा गया था लेकिन बाद में इस बात का खुलासा हुआ कि इस जीव ने पॉर्क्यूपैन को खाया है वेग्यानिक बताते हैं कि सापो के कुछ ऐसी स्पेशिस दुन्या में मौजूद है जो इस जीव को खाती है लेकिन सोचने लड़ाई में जीट पॉर्क्यूपैन की भी होती है अब ज़रा इस वीडियो को ही देखे जहां पाइफन पॉर्क्यूपैन को अपना निवाला बनाना चाह रहा है जंगल के बीच का ये वीडियो एक पहाड़ी इलाके का है इस क्लिप में अजगर पॉर्क्यूपैन के पा इससे बता चलता है कि porcupine का शिगार करना इतना भी आसान नहीं होता जो लोग नहीं जानते उन्हें में बता दो कि porcupines बड़े rodents होते हैं जिनके शरीर पर pointy sharp spikes होते हैं और इनी spikes की मदद से ये अपने predators पर भारी पड़ते हैं धर्ती पर porcupines की एक family Europe, Asia और Africa में पाई जाती है वहीं इस जीव की दूसरी family North America और South America में पाई जाती है Europe और Asia में पाई जाने वाले porcupines की प्रजाती आकार में बड़ी होती है ये जीव terrestrial होते हैं और रात को शिकार करना पसंद करते हैं इसके विपिरित अमेरिका में पाई जाने वाले porcupines आकार के मामले में दूसरी प्रजाती से छोटे होते हैं ये जीव wooded areas में रहना पसंद करते हैं ये पेडों पर चड़ सकते हैं और वहीं अपनी जिंदगी पिता सकते हैं जादा तर porcupines हमें आकार में 25-36 इंच लंबे मिलते हैं इनके पास 8-10 इंच लंबी पूछ होती है और इसका वजन 5-16 kg का होता है दिखने में ये जीव बड़े और काफी slow होते हैं खुद के बचाव के लिए ये अपने spikes का इस्तिमाल करते हैं दुनिया भर में porcupines brown, grey और सफेद कलर में पाई जाते हैं दिखने में ये जीव काफी कुछ हैजोग की तरह लग सकते हैं लेकिन इसकी spikes हैजोग से काफी लंबे होते हैं दरसल porcupines का शरीर काटे नुमा होता है अगर इसका कोई शिकार करने की कोशिश करता है तो वो काटे उसके शरीर में छोड़ देता है जिससे शिकार करने वाला जीव तरह तरपकर मर जाता है हाला कि ये अपने quills को अपने शिकारी पर खुद नहीं छोड़ सकते जब तक predators इस जीव को हाथ नहीं लगाते तब तक उन्हें ये quills नहीं लगती ये बात काफी कम लोग जानते हैं कि इस जीव की vision काफी कमज़र होती है लेकिन इनकी sense of smell इन्हें अपने predator से बचाती है अब सवाल ये आता है कि खतरनाक सा दिखने वाला ये जीव क्या इनसानों के लिए भी उतना ही बड़ी आफ़त है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि ये जीव आपको नुकसा नहीं पहुचा सकता लेकिन आपने अगर उसे चुआ और उसे अगर खतरे का एसास हुआ तो पॉर्कुपाइन एक साथ कई कुल से आपर हमला कर सकता है जिससे बचना काफी मुश्किल होता है हाला कि इन जीव के काटों में जहर नहीं होता लेकिन अगर एक बार ये आपके शेरी में घुज गए तो आपको असर्णिय दर्द का ऐसास हो सकता है कई बार तो इसकिन से खोन भी निकालाता है ऐसे में हमेशा इस रोडेंट से दूरी बनाकर ही रखने में भलाई है कुछ लोग पॉर्कुपाइन को भोजन के रूप में भी खाना पसंद करते हैं कई देशों में पॉर्कुपाइन के मीट एक प्रस्वित्र डेलीकेसी है हाना कि देखने में आपको इसकी बनावट भयानक लग सकती है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि पॉर्कुपाइन असल में हार्भी वरस होते हैं यह जानवर हर्प्स, लीफ्स और ग्रीन प्लैंट्स को भोजन के रूप में खाते हैं और सर्दियों में इनकी उपलब्धता कम होने पर रूट्स और फलो को खाना पसंद करते हैं अब आप सोच रहे होंगे कि फूल पतियों को खाने वाला यह जानवर खुंखार कैसे हो सकता है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि पॉर्कुपाइन कभी भी दूसरे चीवों को परिशान नहीं करते हैं लेकिन छेड़े जाने पर अपने बचावा में कुछ भी कर सकते हैं उदारन के लिए जरा इस वीडियो को देखें जहां लेवपड पॉर्कुपाइन को अपना टीनर बनाने की फिराक में है लिवपड जैसे ही पॉर्कुपाइन पर जपड़ता है उससे पहले की तिंद्वे को ही काटा चुप जाता है और उसे डरा कर लड़ाई के मैदान से भागने पर मजबूर कर देता है ये वीडियो इसलिए भी मज़िदार है क्योंकि लेवपड को अक्सर बड़े बड़े जानवरों पर भारी पड़ते देखा गया है लेकिन पॉर्कुपाइन से ये आसानी से हार मान जाता है चलिए ऐसे ही कुछ और मज़िदार वीडियो आपको दिखाते हैं जाए ये छोटा सा जीव बाकी जीव पर अपनी धौश जमाता नज़र आ रहा है डॉग वर्सेश पॉर्कुपाइन अब जरा इस वीडियो पर नज़र डालिए जहां डॉग्स अपने मालिक के साथ क्लिनिक आये है दरसल इन दोनों डॉग्स ने पॉर्कुपाइन से भीडने की कोशिश की जिसका नतीजा आप सभी के सामने है पॉर्कुपाइन ने अपने काटों से इन दोनों कुटों के मुझ पर हमला किया माली का कहना है कि जैसे ही उसने इन कुल्स को निकालने की कोशिश की वैसे ही कुत्तों के मुँँ में काफी दर्द हुआ एसे में मालीक ने vatic की मदद लेना जाता पेतर समझा लेव वर्स एक और क्लिप हम आपको दिखाते हैं जानल और पद परॉक्यों फिन क्लिप में लेव पर्कष्यों से भीड़ने के भरसक प्रयास कर रहा हाला कि छोटा सजीव अज लबाइन के लेकिन उक्साने पर ये भी जबर्जस्त हमला कर सकता है। और जैसे ही लिवपर्ड ने पॉर्क्यूपैन पर जपड़ने की पहली कोशिश की उसके हाथ और मुँ में काटे चुग गए। हाला के लिवपर्ड अभी भी इस जीव के पकड़ने की उमीद लगाए बैटा है और उसे पकड़ने की पूरी कोशिश कर रहा है। लेकिन पॉर्क्यूपैन के काटो को डॉज करना काफी मुश्किल है। दोनों की ये खीचातानी काफी समय तक चलती रहती है। लेकिन तेंदुय को पता है कि इस दिस्तिती से कैसे नहीं पटना है। तभी तो अंत में ये शिकारी एक जपट्टे में ही पॉर्क्यूपैन को मुझ में दबा लेता है। और उसे मरने तक नहीं जोड़ता। एक बार इस जीव के दम तोड़ देने पर लेयोपोर्ड उसे अपने सांथ ले जाता है और अपने लंच की तयारों में चुट जाता है। चलो शुक्र है इस जीव की मेहनत तो रंग लाई। और उसे इस गलती की बड़ी सजा मिलती है। जैसे ही ये जीव पॉर्केपाइन पर हमला करता है वैसे ही इसे जवाबी कारवाई में धेर सारे काटों से लाद दिया जाता है। आप देख सकते हैं कि बवा कंस्ट्रिक्टर के शरीर का कोई भी हिस्सा खाली नहीं बचाए। इन काटों से होने वाले दर्द से ये सांप बुरी तरफ परिशान है। हम ऐसा कह सकते हैं कि आज इस सांप का तील बेहदी बुरा है जो इसने पर्कुपाइन को अपनी टाइट में शामिल किया। आमतार पर बुवा कंस्ट्रिक्टर, बैट्स, माइस, बर्ड्स और लिजार्ड को ही अपना भोचन बनाते हैं। लेकिन आज इसका मोड कुछ चेंज हुआ होगा। पर्कुपाइन देखा है कमेंट करके जरूर बताएं। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे जरूर शेयर करें। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिक्शन आइकन को आउन कर लिजिए ताकि मारे आने वाले वीडियो आप मिस न करें। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार।